जोगिंदर नगर उकमंडल के सैंथल गाउं में करोना काल में अनात हुए बच्चों ने परदेश कॉंग्रेस सचीव जीवन ठाकुर को अपनी समस्याओं से अफ़कत करवाया जिसे जीवन ठाकुर ने 24 गंटे बीतने से पहले ही उनके लिए 140 पर लैंटे डालने का सपना वह उनसे किया वादा पूरा कर दिया परदेश कॉंग्रेस सचीव जीवन ठाकुर ने बीते सुमबार को करोना काल में जोगिन्न नगर उपमंडल के विवन स्थानों से अनात हुए बच्चों से उनकी समस्याओं से अफ़कत कराने को कहा तब सेंथल काउं के अनात बच्चों द्वारा उन्हें अपनी समस्याओं जिरू बरू कराया गया जीवन ठाकुर ने बच्चों को अस्वस्त क्या था कि वे परदेश सरकार उनके साथ कदम पर उनकी साहता के लिए खड़ी है वा उनके इस कारे में भी उनकी पूरी मदद की जाएगी अपनी कही बात को पूरा करने के लिए मंगलवाज शाम को जीवन ठाकुर उनके संथल स्थित घर पहुंच गए वा बच्चों को सरिया वस्तमेंट दे मदद की उन्होंने कहा कि आज मैं पुरूब जिला पर्चत मौनिका महरा जी के साथ यहां सेंथल गाओं में आया हूँ और यहां जो असाहे बच्चे जो हमारे इस गाओं में थी इनका कल मैंने सब बच्चों को कठे बलाया था इतने अनाथ बच्चे हैं उनके बाद जो सब बच्चों की समस्य हैं सुनी तो मुझे लगा कि यहां बहुत बहुत पर्च्चितियों में जो अनाथ बच्चे अपने बजुर्ग दारादादी के साथ थे तो मैंने ये पुरूब जिलापरसद के साथ मिलकर के हम लोगों ने ये विसाइड किया कि जो ट्राइलेट ये बना रहे हैं ये थोड़ा इनकंप्लीट है अब बजुर्ग दारादादी के हाथ कड़े हैं तो इसकी मदद के लिए हम अपने एंजियों से भी और वेक्टिक सेमेंट हो जा रहा है कि मदद हाहिँ करेंगे ये बच्चे इनको ट्राइलेट्स के लिए बहार जाना है तो बहुत देकत का सामना करना पड़ रहा है तो एक हमने ये मुहीम जैसे मानिय मुख्यमंत्री ठाकुर्शुक्वेंदर सिंग सुखु जी ने जो अनात बच्चों के लिए जो मुहीम सुरू की है तो मैं समझता हूं कि हम लोगों का भी ये दाई तो बनता है कि हम अपने विधान सवा क्षेत्र में जाकर करके कम से कम इन बच्चों की जो समस्या है उनको सुने समझे तो कल ये हमें प्रतीत हुआ पता लगा बच्चों ने बताया तो आज से जोलता कि बच्चों को कोई असुविधा ना हो तो ये तो ये प्रबंध ये थोड़ा पीस मों कम्प्लीट करने में हम सब ये स्योग करें